नमस्कार, हमारे पूर्वज, हमें बहुत छोटे छोटे से स्लोकों से बहुत बड़ी बड़ी सीख देते रहे हैं, ऐसा ही एक बहुत इफेक्टिव सा स्लोक है, आप सभी ने सायद सुन रखा होगा, इस स्लोक में आप देखें, नास्ति लोब समो व्याधी, लोब के समान या लोब से बड़ी कोई व्याधी नहीं है, ऐसे ही नास्ति क्रोध समो रिपूर क्रोध से बड़ा कोई दुस्मन नहीं हो सकता कहा जाता है कि क्रोध अगर किसी को आता है तो उसके लिए दुस्मनों की आवस्यक्ता ही नहीं है वो स्वैम का सबसे बड़ा दुस्मन होगा नास्ति दारिद्र वदः दुखम दरिद्रता से बड़ा दुख पूरी दुनिया में और कोई नहीं है नास्ति ग्यानात परम सुखम और सुख की अनुबूति अगर करनी है तो ग्यान परम आवस्यट माना जाता है ये एक छोटा सा स्लोग था लेकिन इसने हमको सीख दी कि अगर आपको स्वस्त रहना है व्यादियों से मुक्त रहना है तो लोभ आपके लिए बहुत नुक्सान दायक होगा कुरोध आपके लिए सत्रु के समान होता है दरिद्रता आपके मन में अगर रही तो निश्चित ही ये आपके लिए एक बहुत बड़ा दुख होगी और अगर आप ग्यान का सही अर्थ समझकर ग्यान को अर्ज़ित करते हैं तो ये आपके लिए सुख दायक माना जाएगा अगर हम ऐसे छोटे-छोटे नियमों का पालन कर पाएं तो निश्यत ही हम धीरे-धीरे करके अपनी सारी समस्याओं का निदान स्वयम कर सकते हैं आसा है आप इस छोटे से स्लोग के माध्यम से कही गई हमारे पूरवजों की बातों को गौर से सुनेंगे, समझेंगे और इनका पालन करेंगे धन्यवाद